कांग्रेस सांसद नासिर हुसैन साहब हमारे साथ हैं, Rajya Sabha से सांसद हैं और कल फार्म बिल के दौरान जो Rajya Sabha में MPs का देखा गया व्यवहार, उसके बाद जो सस्पेंडेड MPs हैं उनमें से एक कांग्रेस एमपी नासिर हुसैन साहब भी हैं। ये बताइए, कल जिस तरह से अप्रत्याशित दृश्य थे जो Rajya Sabha में देखे गए, उसके बाद स्पीकर चेयर ने जो है आप तमाम लोगों को सस्पेंड कर दिया, आपको लगता है कि जो कल हुआ वो जायज़ था पार्लियामेंट में?
देखिए, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में कुछ चीज़ें जायज़ होते हैं। अगर मैं आपको याद दिला दूं तो जब हम पावर में थे और अपोजिशन में बीजेपी थी और इंडिया यूएस न्यूक्लियर डील के टाइम पे जो सब हंगामा हो रहा था, उस टाइम पे बहुत सारे ऐसे डिसरप्शंस हुए। डिसरप्शंस जब हुए तो अरुण जेटली साहब अभी है नहीं, सुषमा स्वराज साहब साहबा भी अभी है नहीं, उस टाइम पे बाहर निकल के ये बोले कि disruption is right of the opposition in a parliamentary democracy. जब वो बोले, जब सारा बीजेपी माना, आज क्यों नहीं मारा? एक दूसरा जो है, ये इधर उधर जो बातें फैला रहे हैं डिसरप्शन बहुत ज़्यादा हुआ, क्यों डिसरप्शन हुआ यानी तो क्यों अंदर स्लोगनरिंग हुआ, वो बोल नहीं रहे हैं। Rajya Sabha चलती है नौ बजे से एक बजे तक, एक बजे एडजर्न होता, फिर अगले दिन नौ बजे चलती है। अगर एक बजे से आगे चलाना है किसी बिल को, यानी तो किसी के, के, किसी भी कारण चलाना है, तो सेंस ऑफ द हाउस लेना पड़ता, यानी तो अपोजिशन लीडर्स को बात करना पड़ता। डिप्यूटी चेयरमैन साहब बिना किसी को बोले यूनिलैटरली अपना हाउस चला रहे थे वो, तो अपोजिशन लीडर्स उठ के खड़े हुए के डिमांड किए, भाई आप बिना परमिशन कैसे हाउस चला रहे हैं, एडजर्न कीजिए, कल और बहस होगी, उसके बाद मंत्री जवाब देंगे, फिर उसके बाद अमेंडमेंट्स आएंगे, अमेंडमेंट्स जो लोग मूव किए हैं वो बात रखेंगे, उसके बाद डिवीजन होगा। ये किसी का किसी की सुनने के लिए तैयार नहीं थे। फिर इन्होंने जैसा ही हम लोग चिल्लाना शुरू किए, बात करना शुरू किए, इन्होंने बिना वोट को डाले हुए वॉइस वोट से ये तीनों बिल्स को पास करने की कोशिश की है ये लोगों ने। उस टाइम पे भी हम लोग चिल्लाए कि डिवीजन करो, डिवीजन करो। ये करना इसलिए नहीं चाह रहे थे, ये चाह रहे थे ये हंगामा इसीलिए हो, ये हंगामा ये चाह रहे थे क्योंकि इनके पास नंबर्स नहीं है, इनके अंदर से ही विरोध है तीनों बिल्स के ऊपर। हरसिमरत कौर साहिबा जो है यहाँ से रिजाइन किए हैं, मंत्री थी, रिजाइन किए किया। उसके अलावा बीजेडी है, टीआरएस है, एआईडीएमके है, इस बिल के विरोध में है और हमारे साथ आज के दिन खड़े हुए हैं। उनको पता था उनके पास नंबर्स नहीं है, तो इसीलिए ये जानबूझ के जो है हंगामा डिप्यूटी चेयरमैन द्वारा खड़े कर खड़ा करके ये बिल्स को पास करवाने की कोशिश की है।
आपने कहा कि सरकार के पास नंबर्स नहीं थे, सरकार इसलिए चाहती थी कि इस तरह का हंगामा हो और दिन में बिल पास कराया जाए। हाउस ऑफ एल्डर्स है Rajya Sabha, जनरली दिन में जो है Rajya Sabha में बिल्स पास नहीं होते हैं, आराम से पूरी बहस के बाद जो है चीज़ें पास होती हैं। लेकिन कल जिस तरीके से हुआ कि रूल बुक फाड़ दी गई या चेयर से माइक छीनने की कोशिश की गई, मार्शल्स के साथ बदतमीजी हुई, क्या ये तमाम चीज़ें जब हम हाउस ऑफ एल्डर्स की बात करते हैं, रिप्रेजेंटेटिव्स हमारे पार्लियामेंटेरियंस की बात करते हैं, ये तमाम चीजें जायज ठहराई जा सकती
अगर हाउस में मार्शल्स को लेके आके चारों तरफ से घेर के डिप्यूटी चेयरमैन के इर्द गिर्द अगर अगल में बगल में खड़ा करके अगर कोई भी बिल को पारित करना है सदन में तो अपोजिशन मेंबर्स आए ही क्यों? उनको बुलाए ही मत। उनके सिर्फ जो अपोजिशन में हैं, जो पार्टी जो पावर में है, उनके और उनके सहयोगी दल के जो मेंबर्स हैं उनको बुला के पा, पास कर दीजिए आप। इस तरीके का जिस तरीके से उन्होंने बिल्स को कल पास करने की कोशिश की ये अनप्रेसिडेंटेड है। ये कभी इतिहास में इस तरह से हुआ नहीं। इस तरह से क्यों ये डर के जो लोग इस तरह से बिल पास कर रहे हैं? क्योंकि एकदम साफ है कि इनके अलायंस के, इनके सरकार के अंदर से विरोध है। ये बिल किसान विरोधी है, ये बिल गरीब विरोधी है। इनको पता है कि जो हम दुनिया पूरे हिंदुस्तान भर में, खासकर पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश में सड़कों पे किसान उतर आ चु-, उतर, उतर आ चुके हैं। अगर ये ज़्यादा डिले करते हैं या नहीं तो इनकी ये बिल गिर जाती है तो और ज़्यादा हंगामा होगा करके बोल के ये ज़बरदस्ती बुलडोज करना चाह रहे हैं। क्योंकि ये बात दिए होंगे अंदान, अंबा, अमान, ये अंबानी को, अदानी को और इस तरह के जो क्रोनी कैपिटलिस्ट इनके दोस्त हैं जिनको फायदा होने, वो, फायदा होने जा रहा है इस बिल की वजह से, शायद उनको बात दिए होंगे, इसीलिए इतना अर्जेंट में वो बिल पास करवाना चाह रहे थे।
लोकतंत्र में विपक्ष को पूरा अधिकार होता है कि वो अपोज करे, चीज़ों का विरोध करे और वो अधिकार आपके पास भी है, लेकिन बात जो है वो बार बार व्यवहार की है कि क्या इस तरह के व्यवहार के अलावा कोई और चारा नहीं था ऑपोजिशन के पास?
व्यवहार किसका? यहाँ पे व्यवहार चेयर की और सरकार के व्यवहार को डिस्कस करने की जरूरत है। क्या पार्लियामेंट्री प्रोसीजर्स जो हैं, जो सेट प्रेसिडेंट्स हैं, जो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के अंदर जो प्रैक्टिसेस हैं, जो पिछले सत्तर बहत्तर साल में हम लोगों ने बहुत खूबसूरती के तरीके से हम लोगों ने उसको आ, बना के सजा के यहाँ तक लाया है, उन तमाम प्रैक्टिस को आप दरकिनार करके आप बिल पास कर देंगे। ये सिर्फ बिल किसी एक आदमी दो आदमी के मुस्तकबिल की नहीं है। ये बिल, ये जितने तीन बिल लाए हैं, ये करोड़ों करोड़ों जो किसान हैं, जो हमारे अन्नदाता हैं, जो छोटे और मार्जिनल फार्मर्स हैं, उनकी जो है मुस्तकबिल का, उनके जो है फ्यूचर का, उनके बच्चों के फ्यूचर के, फ्यूचर के फ्यूचर को ख़राब करने वाली बिल है ये। ये चंद लोगों के लिए बिल लाई गई है। तो हम करोड़ों करोड़ों जो फार्मर्स हैं, जो आज कोविड के टाइम पे जब minus twenty three point nine GDP गिरा हुआ है, ऐसे टाइम पे भी अगर कोई एक सेक्टर स्टेबल है तो एग्रीकल्चर सेक्टर है। हम लोग, आप लोग जो है घर में डर के बैठे हुए, हमारे किसान बाहर निकल के काम करके हमारे को खाना पहुंचाने का काम किए, उनके लिए हम लड़े ना।
तो किसी तरह का कोई खेद या रिग्रेट आपको अपने व्यवहार के लिए या बाकी जो एमपी सस्पेंड हुए हैं आपको लगता है कि रिग्रेट एक्सप्रेस करने की जरूरत है?
कोई रिग्रेट एक्सप्रेस करने की ज़रूरत नहीं है। कांग्रेस पार्टी और कांग्रेस पार्टी के सदस्य होने के नाते हम लोग हमेशा गरीब के लिए, पिछले वर्गों के लिए, अल्पसंख्यकों के लिए, द, द, दलितों के लिए, युवाओं के लिए, स्टूडेंट्स के लिए, हम फार्मर्स के लिए, किसानों के लिए हम पूरे सत्तर साल जो है उन्हीं के लिए खड़े हुए हैं, उन्हीं के लिए लड़े हुए हैं और उनको ऊपर लाने की हमेशा कोशिश की है। आज भी उनके लिए हम लड़े हैं, चाहे ये सस्पेंड करे चाहे पार्लियामेंट के बाहर फेंके। हम पार्लियामेंट में आई हैं इनकी आवाज़ बन के, अब इनके लिए हम बात नहीं करें तो फिर हम लोग को हमारा रहना बेकार है। हम कोई रिग्रेट नहीं, in fact I feel proud for people.
कोई माफी नहीं, कुछ आपको
को, कोई रिग्रेट नहीं, कोई माफ़ी नहीं, कोई झुकाव नहीं, कुछ नहीं, कोई नरमी नहीं। इसी त्यौहार के साथ, तेवर के साथ हम इन इन सारे सेक्शंस के लिए हम लड़ेंगे, खासकर हमारे किसान भाइयों के लिए हम लड़ते रहेंगे, चाहे अंदर रहें हम बाहर रहें, उनकी आवाज़ बन के रहेंगे।
कब तक धरने पर बैठे रहेंगे? आज पूरा दिन आप लोग धरने पर बैठे हुए थे, क्या रात में भी धरना आप लोगों का जारी रहेगा?
रात में भी धरना जारी रहेगा, इनडेफिनेट स्ट्राइक, इनडेफिनेट धरना है और जब तक ये सस्पेंशन वापस नहीं लिया जाएगा। और एक चीज़ आपको बता दूं, सस्पेंशन का मोशन जब मूव किया गया उसके ऊपर भी डिवीजन होना चाहिए था, वो भी एक प्रोसीजर है। वो प्रोसीजर को भी दरकिनार करके जो है ये वॉइस वेट पर, वॉइस वोट पे उन्होंने एक टाइम एक तरफा डिसीजन ऐलान कर दिया कि आठ आदमी सस्पेंड हुए हैं। हम तो मानते ही नहीं हम सस्पेंड हुए हैं, क्योंकि प्रोसीजर फॉलो नहीं किए। फॉलो करके अगर सस्पेंड करते तो फिर भी हम मान लेते, हम मानते नहीं, इसीलिए हम वहाँ धरने पे बैठे हैं। और जब तक सस्पेंशन रिवोक नहीं होगा, हम गांधी के, के छत्र छाया में, गांधी के प्रतिमा के, प्रतिमा के सामने हम पार्लियामेंट के, के बाहर हम बैठे रहेंगे और जब तक ये नहीं होगा हम इसके इस धरना पे लगातार बैठ के हम विरोध करते रहेंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत के लिए। तो नासिर हुसैन साहब थे। आठ जो सस्पेंड MPs किए गए हैं Rajya Sabha में, उसमें से एक हैं कांग्रेस पार्टी के तीन MPs हैं उन MPs में, लेकिन साफ तौर पर कह रहे हैं कि किसी तरह का कोई खेद व्यक्त नहीं करूंगा, किसी तरह की कोई माफी नहीं मांगूंगा। जनता की आवाज़ उठाना चाहते थे और वही उठाई। और इसके अलावा जो धरने पर ये तमाम सांसद बैठे हुए हैं गांधी स्टैचू के सामने, वो धरना भी जारी रहेगा जब तक सस्पेंशन जो है, जब तक निलंबन वापस नहीं लिया जाता। ये बात नासिर हुसैन साहब कह रहे हैं। कैमरा पर्सन अनिल मिश्रा के साथ विजयलक्ष्मी, इंडिया टीवी, दिल्ली।